जी hello everyone, welcome to my YouTube channel tuition zone by Anshika. जैसा कि आपको मालूम है, हमने फ्लेमिंगो बुक क्लास ट्वेल्थ की उसके MCQ सारे कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम अपनी बुक आ चुके हैं Vistas पे। Vistas हमारी स्टोरी बुक है, सप्लीमेंट्री बुक जिसे बोलते हैं। इसके हम MCQs देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए Chapter 1 से। Chapter 1 का नाम है द थर्ड लेवल, बुक है आपकी Vistas. क्वेश्चन नंबर 1 है आपका, who is the writer of the story third level? Third level story का राइटर कौन है? जैक फिने, अल्फोंजे दोदेत, अनीश जंग या फिर नन? नन तो होगा नहीं ना। आंसर आप देंगे और लास्ट में आप चैप्टर के ये भी बताएंगे कि आपने कितने करेक्ट किए आंसर्स। ओके, चलिए इसका आंसर बताइए जल्दी से। जी, आंसर आपका ए ऑप्शन, जैक फिनी। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। सेकंड क्वेश्चन है आपका, who is the central character of the story? Story का मेन कैरेक्टर कौन है? फ्रेंच है, चार्ली है, रॉजर है या फिर साहिब है? आपने अगर स्टोरी पढ़ी है तो आपको मालूम होगा और जल्दी से आंसर दीजिए। देखिए, फ्रेंच नहीं हो सकता, साहिब नहीं हो सकता। फ्लेमिंगो बुक में आपने देखा होगा इनका नाम है ना। मैं है ना करके क्वेश्चन पूछ रही हूँ आपसे, जबकि आप आंसर तो दे नहीं पाएंगे क्योंकि ये लाइव क्लास है नहीं। लेकिन अगर मेरे सब्सक्राइबर इतने होते हैं कि मैं लाइव क्लास ले पाई तो हम जरूर लाइव सेशन में मिलेंगे। जी, इसका आंसर है आपका बी ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे। क्वेश्चन नंबर 3 है आपका कि what does Charlie not admit? Admit यानी एक तरीके से मानना। चार्ली क्या नहीं मानना चाहता था? फर्स्ट ऑप्शन है दैट अर्थ इज राउंड, कि अर्थ गोल है, या फिर sun rises in the east, sun उगता है ईस्ट की तरफ से, या दैट ग्रैंड स्टेशन लेवल जो है कहाँ है, न्यूयॉर्क में है, या फिर that the Grand Central Station has only 2 levels, जो ये स्टेशन है उसके सिर्फ 2 लेवल हैं, ये नहीं मानना चाहता था। जल्दी से सोच के आंसर दीजिए। जी, आंसर है आपका डी ऑप्शन, क्योंकि वो मानना नहीं चाहता था कि 2 लेवल ही है, वो वो सोचता था कि थर्ड लेवल भी है इसका। ओके, फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। जी, what happened when Charlie reach when once he got into Miles tunnel? एक बार वो माइल्स टनल में पहुंचा तो उसे क्या मालूम पड़ा, उसने क्या पाया? फर्स्ट ऑप्शन है ही रीच पार्क, वो पार्क पहुंच चुका था। ही रिमेन there, वो वहीं रह गया। He came up in the lobby of hotel, hotel की लॉबी में आ गया, या फिर ही रीच्ड अ स्कूल, वो एक स्कूल में पहुंच गया। जल्दी से आंसर दीजिए।
जी आंसर है इसका सी ऑप्शन कि वो होटल की लॉबी में पहुंच गया था। ओके, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, what happen when one day Charlie is in hurry to catch the train. जब ट्रेन वो चार्ली पकड़ना चाहता था, जल्दी में था, तो क्या हुआ? ही मिसेज द ट्रेन, वो ट्रेन उसकी छूट गई। He reaches the third level पे पहुंच गया, या वो हेवन में पहुंच गया यानी कि स्वर्ग में, या फिर ही रीचेज विलेज, वो गांव में पहुंच गया। जल्दी से आंसर कीजिए। जी आंसर आपका कि वो थर्ड लेवल पे पहुंच गया, उसका तो यही मानना था, है ना। नेक्स्ट पे देखते हैं question number six, what is information booth at the third level made of. ये जो थर्ड लेवल पे आपका इंफॉर्मेशन बूथ था वो किस चीज का मेड ऑफ था, यानी बना हुआ था। फर्स्ट ऑप्शन में आपका वुड, कंक्रीट, स्टील या फिर क्लोथ। कंक्रीट यानी आपका क्या हो जाता है, सीमेंट, है ना। किसका बना हुआ था? जी आंसर आपका वुड। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, what does Charlie realise when he finds everyone wearing old fashioned cloth. जब उसने वहां पे देखा कि सब ने क्या पहने हुए हैं, ओल्ड फैशन के क्लोथ कपड़े पहने हुए हैं, तो चार्ली ने क्या सोचा? फर्स्ट ऑप्शन है पीपल आर ओल्ड फैशन, कि लोग कैसे हो गए हैं, पुराने जमाने के फैशन करने वाले हो गए हैं, या फिर दे आर एक्टर्स, कि वो एक्टर्स हैं, या फिर उसने सोचा ही रीच द पास्ट, वो कहाँ पहुंच चुका है, पास्ट में, या फिर उसने कुछ सोचा ही नहीं, नन। जी आंसर आपका पास्ट। पा, उसे लगा कि मैं कहाँ पहुंच चुका हूँ, पास्ट में पहुंच चुका हूँ। ठीक है, तो आप क्या सोचेंगे अगर आपके साथ ऐसा हो? क्वेश्चन नंबर एट है, how does Charlie make sure that he has reach the past. किस चीज से वो श्योर हो गया? यहाँ पे देखिए मेक श्योर यानी कि पक्का हो गया उसको कि वो पहुंच चुका है किसमें, पास्ट में। उसने ऐसा क्या देखा? फर्स्ट ऑप्शन है he sees a sign board, उसने साइन बोर्ड देखा। ही आस्क्ड द पैसेंजर, क्या उसने पैसेंजर से पूछा या पुलिसमैन ने उसे बताया? डी ऑप्शन है he sees the date on the current newspaper, क्या उसने करंट न्यूज़पेपर पे डेट देख ली थी? जी आंसर आपका डी ऑप्शन, उसने करंट न्यूज़पेपर में डेट देख ली थी। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। When Charlie knows that he has slipped into past, where does he want to go. जब उसे मालूम पड़ा कि वो कहाँ हो चुका है, स्लिप हो चुका है यानी कि जा चुका है किसमें, पास्ट में, तो वो कहाँ पे जाना चाहता था? ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन है आपका शिकागो, आइसलैंड, न्यूयॉर्क या फिर गैल्सबर्ग के इलिनॉइस एरिया में। जल्दी से बताइए। अच्छा, ये भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि अगर आपको पास्ट में जाना हुआ तो आप किस सिटी में जाना चाहेंगे। ठीक है, ये ऑप्शन के अलावा और भी आपकी कोई जगह हो सकती है जहां आप जाना चाहते हैं, और अगर आप पास्ट में ट्रांसपोर्ट हो गए कहाँ जाना चाहेंगे?
इसका आंसर वीडियो के बाद में देना आप, और अभी आंसर दीजिए कि चार्ली कहाँ जाना चाहता था। जी आंसर है आपका डी ऑप्शन, वो गेल्सबर्ग इलिनॉस में जाना चाहता था। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, when did Charlie live in Galesburg? ये जो गेल्सबर्ग था वहां पे चार्ली कब रहा हुआ था? इसके चाइल्डहुड में। बी ऑप्शन है when he work in office, office में काम करता था तब, कॉलेज डेज में, या फिर अपने बुढ़ापे में, ओल्ड एज में। जल्दी से बताइए आंसर। जी आंसर है आपका ए ऑप्शन, अपने बचपन में, इन चाइल्डहुड। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। Charlie want to purchase ticket for, वो टिकट कहाँ के लिए खरीदना चाहता था? सामने आपके आंसर है ही, है ना। जब गेल्सबर्ग जाना चाहता था तो टिकट भी तो वहीं का खरीदेगा, परचेज यानी खरीदना, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, why does the booking clerk threaten to get Charlie arrested? जो बुकिंग क्लर्क था ना, टिकट बुक कर रहा था जो, उसने थ्रेटन यानी धमकी क्यों दी कि चार्ली को वो क्या करा देगा, अरेस्ट करा देगा। ऐसा क्यों कहा चा, चार्ली से क्लर्क ने? ऑप्शन नंबर ए है आपका, he thinks Charlie is a thief, उसने सोचा कि चार्ली क्या है, एक थीफ है। He thinks Charlie is a robber, हो सकता है वो लुटेरा हो। Charlie try to rob him, शायद चार्ली मुझे रॉब करने की कोशिश कर रहा है, ये उसने सोचा। या फिर he thought that the note offered by Charlie were fake, जो भी नोट जो थे चार्ली ने बुकिंग करने के लिए दिए वो फेक थे। जल्दी से आंसर कीजिए। जी आंसर होगा आपका डी ऑप्शन, क्योंकि चार्ली क्या था, एक तरीके से सोच में उसके फ्यूचर से आया हुआ था, तो वो जब पास्ट में आया तो नोट क्या थे, बदल चुके थे, है ना। जब उसने नए नोट पुराने जमाने में दिए तो उसको जो टिकट कलेक्टर था या बुकिंग करने वाला था, बुक क्लर्क, उसे तो लगेगा ना कि ये फेक नोट दे रहा है। आज के टाइम पे देखिए, डिमोनेटाइजेशन होने से पहले जब हम ये वाला नोट अगर चलाने की कोशिश करते, जो अभी हमारे पास दो हजार का आता है, वो हम तब चलाने की कोशिश करते तो लोग क्या बोलते कि ये क्या बच्चों वाले नोट लेके घूम रहे हो, फेक नोट क्यों लेके घूम रहे हो, है ना। तो वही चीज क्लर्क को भी नए नोट देख के उसको क्या लगा कि भाई ये फेक करेंसी दे रहा है मुझे, ठीक है, इसलिए उसने बोला कि मैं अरेस्ट करा दूंगा तुम्हें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे चलते हैं। How does Charlie come back to present? Present में चार्ली वापस कैसे आया? फर्स्ट ऑप्शन है the booking clerk pushed him, booking clerk ने उसे धक्का दिया। He falls on the platform, platform पे गिर गया, या he rushes from the booking window से वो भाग गया, या फिर हिज वाइफ कॉल हिम, उसकी वाइफ ने उसे कॉल किया।
जी आंसर आपका C option, he rushes from the booking window से वो जल्दी से निकल लिया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका, whom sorry to whom does Charlie talk about the third level. Third level के बारे में चार्ली ने किससे बात की थी? क्या पुलिसमैन से की थी, या his psychiatrist friend से बात करी, या फिर सैम विनर से बात करी? जल्दी आंसर कीजिए, या फिर हो सकता है दोनों से बात करी हो, कि साइक्रेटिस्ट से भी बात करी हो और सैम से भी। आपको क्या लगता है? जी आंसर आपका D option, B and C. I hope आप लोगों के आंसर्स करेक्ट हो रहे होंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं। फिफ्टींथ क्वेश्चन है आपका, What does Charlie's psychiatrist friend think about Charlie when he talk about third level? जो साइक्रेटिस्ट फ्रेंड था ना, मनोवैज्ञानिक, या हम बोल सकते हैं मनोचिकित्सक, है ना, ये मनोवैज्ञानिक तो नहीं बोलेंगे हिंदी में, हम बोलेंगे मनोचिकित्सक, है ना। तो उसने जब क्या सोचा चार्ली के बारे में, जब उसने बात करी कि मैं थर्ड लेवल पे पहुंच गया था, तो ऑप्शन वन है चार्ली सैड, चार्ली क्या है दुखी है अभी, या चार्ली पागल हो चुका है, या फिर चार्ली क्या कर रहा है बिफूलिंग हिम, यानी कि मजाक उड़ा रहा है या फिर पागल बना रहा है। अपन बोलते हैं ना क्या पागल बना रहा है, इस तरीके से। Charlie has been day dreaming, उसे लगा कि दिनों दिन में जो सपने लेते हैं एक तरीके से वो सोच रहा है चार्ली। उसे क्या लगा ऐसा उसके फ्रेंड को? जी आंसर आपका डी ऑप्शन, उसे लगा कि वो दिन में सपने देख रहा है। नेक्स्ट पे चलते हैं question number second, why does Charlie buy old currency note? Charlie old currency note क्यों इकट्ठा करना चाहता था? पहला है he is fond of collecting old note. Fond यानी कि बहुत ही पसंद होना या फिर एक तरीके से फैन होना, किसका, कलेक्ट करने के ओल्ड नोट के। क्या वो ऐसा कर रहा था? ही लाइक सच नोट, उसे ऐसे नोट बहुत पसंद आ रहे थे। या फिर he wants to use note in third level में जाके वो यूज करना चाहता था। He wants to give notes to one of his friend. जल्दी से आंसर कीजिए। आंसर है आपका सी ऑप्शन। उसे लगा कि मैं वापस जब थर्ड लेवल पे जाऊंगा तो मैं क्या करूंगा, ओल्ड नोट यूज करूंगा, ओल्ड करेंसी नोट, ठीक है, इसलिए वो खरीदना चाहता था पुराने नोट। तो सेवनटीन क्वेश्चन है आपका, in which year of the past Charlie want to go? कौन से ईयर में चार्ली जाना चाहता था? क्या वो 1894 था, 1857, 1917 या फिर 1760? जी आंसर है आपका ए ऑप्शन, 1894 में वो जाना चाहता था। क्वेश्चन नंबर 18 है आपका, one of Charlie's friend, Charlie का जो एक फ्रेंड था वो डिसअपियर हो गया था, व्हाट इज हिज नेम, उसका नाम क्या था? क्या वो सैम वाइनर था, वैम सिनर था या फिर डो वाइनर था?
जी आंसर है आपका ए ऑप्शन। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा कि how does Charlie come to know that Sam Winner has slipped into past. Charlie को कैसे पता चला या चार्ली को क्यों लगा कि सैम विनर जो है पास्ट में आ चुका है? फर्स्ट ऑप्शन है फ्रॉम हिज वाइफ, वाइफ से पता चला उसकी, फ्रॉम द पुलिस से पता चला, फ्रॉम अनदर फ्रेंड, दूसरे फ्रेंड से, या फिर या फिर from an old day postage cover से पता चला। सोचिए जी, आंसर आपका डी ऑप्शन, पोस्टेज कवर से उसे मालूम पड़ा कि वो भी पास्ट में पहुंच चुका है। इन हिज लेटर, लेटर में सैम विनर ने urge Charlie to do, Charlie को क्या करने को बोला था कि भाई सैम विनर ने लिखा था चार्ली को लेटर एक तरीके से, तो चार्ली को ऐसा क्या काम करने को बोला? फर्स्ट है टू रिमेन इन प्रेजेंट, कि प्रेजेंट में ही रहो ऐसा बोला उसने, या फिर to find the third level को ढूंढो and come there with his wife, अपने वाइफ के साथ आ जाओ, या फिर to report the matter to police, कि पुलिस को बताओ जाके इस चीज के बारे में, या फिर टू रन अवे, या फिर भाग जाओ। आंसर दीजिए। इसका आंसर है बी ऑप्शन। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपका कि who is Sam Wenner, Sam Wenner कौन था? ऑप्शन है आपके चार्लीज फ्रेंड, चार्ली का फ्रेंड था, या फिर साइक्रेटिस्ट फ्रेंड था, है ना, या फिर चार्ली का भाई था, या बोथ ए एंड बी। जी आंसर है आपका डी, वो चार्ली का फ्रेंड भी था और वो मनोचिकित्सक भी था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है आपका, what is the name of Charlie's wife, Charlie की वाइफ का क्या नाम था? फर्स्ट ऑप्शन है डार्विन, प्रोशिया, लूसिया या जेसिका। जल्दी से आंसर दीजिए। जी आंसर है आपका लूसिया। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे, how old was Charlie, Charlie कितने साल का था? Thirty years, thirty one years, thirty two years या फिर थर्टी फोर इयर्स। जी आंसर है आपका बी ऑप्शन, वो थर्टी वन ईयर्स का था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं twenty fourth question, what is the meaning of walking dream wish fulfilment? Fulfilment इसका क्या मतलब है आपका? ये देखिए अंडरलाइन कर देती हूँ, वेकिंग ड्रीम्स विश फुलफिलमेंट, यानी कि जगे हुए होके सपने लेना और विशेष को पूरा करना, तो उसका क्या मतलब है?
फर्स्ट ऑप्शन है अ प्लीजेंट विश, एक अच्छी विश जो वन वांट्स टू हैपन, यानी हर कोई चाहता है कि पूरी हो, या फिर एक प्लीजेंट यानी अच्छी wish that one to future, जो हमें कहाँ ले जाए, फ्यूचर में ले जाए। A pleasant wish that a pleasant wish which inspire to work, यानी कि जो काम करने को हमें उत्सुक करे, क्या हमें मोटिवेशन दे उसका। या फिर a pleasant wish that make one forget past, या इतनी अच्छी विश हो कि हम फॉरगेट कर जाएं पास्ट को, यानी पुराने जमाने को। जी आंसर है आपका ऑप्शन ए, ऐसी विश, ये ऐसी विश जो आपकी हम फ्यूचर में होना चाहते हैं या पूरी करना चाहते हैं वो। क्वेश्चन नंबर 25 है आपका, what is the theme of lesson. जो लेसन पढ़ा है आपने उसकी थीम क्या है? ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, last not the least, answer कीजिए। फर्स्ट ऑप्शन है ह्यूमन टेंडेंसी जो होती है ना वो एस्केपिज्म की होती है from the harsh reality of the present. क्या वो प्रेजेंट से ऐसा भाग जाना, एस्केप कर जाना है ना, जो हार्श रियलिटी क्या है हमारी कि जो प्रेजेंट होता है उससे हम हटना चाहते हैं, क्योंकि अभी हम जब बड़े हो जाते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि हमारे ना जो छोटे पांचवी तक जो हमारी क्लास थी वो बहुत ही प्यारी क्लासेस थी, हमें अच्छी लगती है ना। अब हम बड़ी क्लासों में आ चुके हैं तो हमारा काम बढ़ गया है, हमारे एग्जाम बढ़ गए हैं, है ना। तो हम क्या करना चाहते हैं, स्केप करना चाहते हैं। बोलते हैं ना कि काश मैं अभी सिक्स क्लास में ही होता या काश मैं अभी फिफ्थ क्लास में ही होता, तो वो क्या टेंडेंसी होती है आपकी, एस्केपिज्म की होती है, यानी कि भाग जाने की। सेकेंड ऑप्शन है टाइम ट्रेवल करने की। सेकेंड सी है self destruction for benefits of other, खुद का नुकसान कर लेना बेनिफिट करने के चक्कर में, या destiny over powers one's action, भविष्य जो होता है या डेस्टिनी होती है वो आपको क्या करती है, ओवर पावर करती है किसी के भी एक्शन को। आंसर कीजिए जल्दी से। जी, जिसे मैंने इतना एक्सप्लेन किया वही आपका आंसर है ए ऑप्शन, कि हम हार्श रियलिटी यही है कि जो अभी का टाइम है वो हमें पसंद नहीं आता, हम कहाँ जाना चाहते हैं, पास्ट में जाना चाहते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि वो स्थिति हमारी ज्यादा अच्छी थी। ठीक है, तो यहाँ तक होते हैं आपके आंसर्स थर्ड लेवल के कंप्लीट। आई होप आप लोगों को क्लास समझ में आई होगी। हर एक क्वेश्चन को मैंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है, तो आई होप आप लोगों को चैप्टर वन के MCQ समझ में आए होंगे। अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो don't forget to subscribe my channel and hit the like button. इसी तरीके से Vistas के दूसरे चैप्टर भी नेक्स्ट वीडियोज में आते रहेंगे। Thank you for watching and keep supporting the channel.